नमस्कार आप देख रहे हैं News24 First Express और मैं हूँ आपके साथ मानविठाकूर शिरुवात करते हैं आज की खास खबरों से यूपीडा के मुख्य कारेपालक अधिकारी और उत्तर प्रदेश के अपर मुख्य सचीव ग्रह अवनीश अवस्थी ने आज और एया के अस्ता गाउं में पहुँच कर बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे के कारे का जायजा लिया उन्हें ने कहा कि ये एक्सप्रेसवे यहा उन्हें ने कहा कि लगबग 80% कारे पूरा हो चुका है और शेश कारे भी शिग्र ही पूरा कर लिया जाएगा अवनीश अवस्ती ने कहा कि सीम योगी आदित्यनाथ बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे के शिग्र और गुणवत्ता पूर्ण निर्मान के लिए सजग है और इसके लिए लगतार समिक्षा भी करते रहते हैं और यह पहुँचने पर जिलाधी कारी सुनिल कुमार वर्मा और पुलिस अधिक्षा का विशेक वर्मा ने ACS होम का स्वागत किया एक्सप्रेसवे पर ही बनाए गए हेलिपेट पर पुलिस ने उन्हें सलामी दी इसका रिवीव करेंगे खुल भी और उनका ये आदेश है कि इसको जल्दी जल्दी पूरा किया जाए आपको मालूम है कि अधर्णी प्रधानमंती जी ने इसका शिलानयास किया था अभी फरवरी जन्वरी फरवरी 2020 से काम शुरू हुआ था तो अभी 24 महीने भी पूरे नहीं हुए है और कोविड काल भी बीच में था फिर भी जो है इस काम को बहुत तीजी से किया गया है आपने खुद देखा है यमिना जी पर जो ब्रिज है एक तरफ का ब्रिज अठार हो जाएगा तो चितकूट से दिली 6-7 घंटा जो मानि मुकंती जी का एक विजन है प्रथानवंती जी का जो मारदर्शन है वो जरूर पूरा होगा यहां पर हमने रिवीव कर लिया है काहम काफी तेजी से हुआ है और हम लोग ने यह निर्देश दिया है कि दो तीन स्ट् सर इस पूल के बनने से बहुत सी प्रोग्रेस तो होगी होगी लेकिन इसे एरिया से जुड़े करीब 30 गाउं है ऐसे हैं जहां पर साथ के समय में जवर्जस चल भराव के स्थिति हो जाती है लोग को पलाइन करना पड़ता है गाउं से और अगर वह कहीं कोई बात आएगी प्रोग्रेस के साथ समय जाएगा लेकिन आपको इतना बताने जो भी सटक बनती है तो सब्सक्राइब लोगिस्ट्रिक्स का भी आगमन होता है तो सब्सक्राइब बनने से तो चित का वहाँ विकास होगा प्रतिन निदी भी चाहरे कि जल्दीज काम को पूरा किया जाए इसको फिर से लिव्यू करेंगे हमारा प्रयास होगा जल्दीज को पूरा करा लगत इसकी जो है सड़क की लागत लगभग इसमें चौदा हजार पंद्रा हजार करोड करीब खर्च होगा जमीन को मिला कर और इसके सिविल लागत जो है लगभग 7700 प्लस GST लगभग 9000 करोड से अप्रॉक्शिमेट टाइम क्या है सब बनने कहा कुछ है आज की खबरों में बस इतना ही देखते रहें न्यूस 24 फर्स्ट एक्सप्रेस नमस्कार